क्वेश्चन नंबर है 32, edukart की बुक चैप्टर नंबर 3 है। तो यहाँ फंक्शनिंग देखते हैं। वैसे ये जो गियर्स होते हैं ना, हमारी डेली लाइफ में देखा है कहीं आप लोगों ने, ये ऐसे साइकिल नहीं होती साइकिल, उसमें एक छोटा पहिया और एक बड़ा पहिया। पैंडल जो होता है वो एक गियर को सपोर्ट करता है, फिर चैन जुड़ी होती है पिछले व्हील से। तो कुछ ऐसे हम लोग देखो ये यार, अगर मैं फोर्स यहाँ लगा रहा हूँ ना तो ये भी अपने आप मूव करेगा। कुछ ऐसे फंक्शनिंग होती है इसकी। ये कौन अपना चक्कर जल्दी पूरा कर लेगा? वैसे सर जो छोटा सर्कल है ये धीरे धीरे चलेगा, ये जल्दी जल्दी चलेगा। फोर्स भी मैं इसी पे लगवाऊंगा, क्योंकि फोर्स इस पे लगाऊंगा ना, कैसे भी फोर्स, इलेक्ट्रिकल फोर्स। हमारे पास एक मशीन हुआ करती थी तो वो ऐसे ही उसका एक पार्ट था, तो बेटा इस पे फोर्स लगेगी, ये धीरे धीरे मूव करेगा। ऐसे बहुत सारी मशीनें चलती हैं। चलो आगे चलते हैं। Question number 32, the two gear shown in the figure, इस फिगर में दो गियर दिखाए गए हैं। रिसेंबल वर्ड वहां लगता है जहां सारी चीजें एक फंक्शन में काम करती हैं। जैसे मैंने अपना कंप्यूटर रिसेंबल करवाया, आपने सुना होगा ऐसा, तो पार्ट्स अलग-अलग लगवाए हैं, हाँ फंक्शन एक ही चलेंगे। Two circles which touch each other externally, दो सर्कल हैं जिन्हें बहुत बेसिक लेवल पे समझना है, दो सर्कल हैं, टच कर रहे हैं एक्सटर्नली, मतलब बाहर टच करते हैं, है ना, इंटरनली तो कर नहीं रहे। The sum of their areas is 130 pi square centimetre. मैं सबसे पहले क्या करूंगा, दो सर्कल रेडी कर लूंगा। Two circles which touch each other externally. बेटा यहां ना इन्होंने दिया है the sum, the sum of their areas, इन दोनों के एरियाज कैसे निकलते हैं सर? पाई आर स्क्वायर और इसका sir pi small R square. इसकी छोटी रेडियस होगी, इसकी बड़ी रेडियस होगी, इसका ज्यादा एरिया है, इसका कम एरिया है। तो कह रहा है इनका जो सम है, देखो यूटिलाइज करो यार चीजों को ना। कह रहा है इनके अगर मैं एरियाज का सम करता हूं तो वो दे रहा है 130 पाई, अरे स्क्वायर सेंटीमीटर तो ये है, तो पहले वाले सर्कल का एरिया प्लस दूसरे वाले सर्कल का area is equal to 130 pi centimetre square. पहले इंफॉर्मेशन मैं आगे की जब पढ़ूंगा पहले इसे थोड़ा सा अपडेट कर दूं। अपडेट का मतलब एक मैथ्स वाला स्टूडेंट क्या कर सकता है, आर स्क्वायर, सर ये दोनों ऐड हो जाएंगे क्या? बिल्कुल भी नहीं होंगे, क्योंकि ये है कैपिटल आर, बड़ी आर, और ये है स्मॉल आर, ये बिल्कुल इसकी तरह है। क्या एक्स ऐड हो जाएगा वाई में?
एक्स एक्स में तो ऐड होना बहुत अच्छे से हो जाता है एक्स एक्स जेड कितना होगा? हो ही नहीं पाएगा, सेम नहीं है बेटा, कॉमन कर लो। क्या दोनों में पाई है ना, तो दोनों में से पाई बाहर निकालो। इन्होंने पाई की वैल्यू डाली होगी बताओ जब एरिया का सम दिया तो नहीं, क्योंकि पाई में आ रहा है ना आंसर, तो 130 पाई ऐसे ही रहने दो। सेंटीमीटर स्क्वायर मत लिखो, कैलकुलेशन करते टाइम यूनिट मत लिखो, पाई से पाई कैंसिल कर दो। अच्छा सर ऐसे हो जाते हैं कैंसिल बेटा, ये जैसे मल्टीप्लाई में है, क्योंकि इसके बीच में कुछ प्लस का साइन तो दिख नहीं रहा, मतलब प्लस का अगर हुआ करता तो ये कुछ ऐसा होता ना, तो क्या होंगे ये बी ब्रैकेट का मतलब क्या है, ये मल्टीप्लाई में। अगर आप इसे काटोगे भी नहीं और डिवाइड में लेकर जाओगे तब भी ये कटेगा ही। हाँ कॉमन लेके काट सकते हो तुम, इस पाई को नीचे भेजो और काटो तो वो अन, वो गलत है। दोनों में से क्या करो, पहले कॉमन लो, पाई से पाई कैंसिल करो, फटाफट से एक इक्वेशन बनाओ और ये बन गई हमारी इक्वेशन दिस। वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है इन दोनों के आर का स्क्वायर, इन दोनों के आर का स्क्वायर 130 के इक्वल होता है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, and the distance between their centres, distance between their in circles के, क्योंकि स्टार्टिंग कैसे करी थी, टू सर्कल्स, इन सर्कल्स के जो डिस्टेंस है देयर centre, इनके सेंटरों से जो दूरी है वो कितनी है, 14। पहले बनाता हूं, दोनों की सेंटरों का गैप कितना है, centre से दूरी कितनी है सर, 14। अच्छा देखो भाई, इंफॉर्मेशन को ना पिक कर लिया, दो ही इंफॉर्मेशन दे रही है भाई। ये क्या होगा, कैपिटल आर होगा, और देखा जाए तो यहां से यहां तक को क्या कह सकता हूं सर, स्मॉल आर कह सकते हो, और यहां से यहां तक को क्या कह सकता हूं sir, capital R. It means चीजें ना कर करके देखनी पड़ेगी, capital R plus R is equal to 14। ये सेकंड इंफॉर्मेशन आ रही है मेरे पास। बेटा चीजें क्या अलग अलग हैं क्या, कोई एक्स हो और कोई वाई हो, ऐसा तो नहीं है ना। तो ये चैप्टर थर्ड का क्वेश्चन नहीं है, ये chapter 4 का क्वेश्चन है क्वाड्रेटिक का, क्योंकि तुम्हें कैसे पता चलेगा कि कैसे कौन से चैप्टर की इक्वेशन बनानी है। देखो इस आर की, किसी एक आर की तुम वैल्यू निकाल सकते हो। अरे जब दोनों का सम 14 है तो ये बात फैक्ट है कि अगर एक आर है तो दूसरा होगा 14 माइनस आर. एक की वैल्यू निकाल ली दूसरे के टर्म्स में, वो पुट यहां करवा दूंगा।
क्या कह रही है ये दूसरी वाली इक्वेशन कि भाई दोनों का स्क्वायर ना 130 आता है। एनसीईआरटी में एक ऐसा क्वेश्चन है, उसमें the sum of two consecutive number दे रखा है एंड देयर्स स्क्वायर दे रखे हैं। तो देखो हम पता लगा सकते हैं आर कितना है बेटा हमारे पास, वो कह रहा है आर ले लो आप 14 माइनस आर कह दो, किसी एक को दूसरी की टर्म्स में कहना स्टार्ट कर दो, आपस में रिलेट करते हैं ये, इसे कहते हैं quadratic equation वाला चैप्टर से आया हुआ है ये। पर अगर एक है x और एक है y तो वो तो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन का है। तो देखो आपस में रिलेट हो पा रहे थे, जब दोनों का सम 14 है तो एक का क्या होगा 14 माइनस आर। बेटा यार यहाँ पे क्या लिखूं सर, इसकी जगह तो यही रहने दो, सर इसकी जगह आपने रिप्लेस करवा दिया, क्यों करा मैंने ऐसा सर? ये आर और आर सेम टर्म्स में बन गई ना चीज़ें। बाय द वे इन सबका इक्वल 130 के होगा। अब फॉर्मूला खोलते हैं, फिर बनाते हैं इक्वेशन। मैंने क्या करा, मैंने दो इंफॉर्मेशन ली और उसे थोड़ा सा सॉल्व करा। देखो taking the radius of one circle to be, क्या मान लेना उसे, x मान लेना, और कह रहा है quadratic equation बनाओ, क्या बनेगी, ये बन तो रही है अभी हमारी बेटा। बस वो कह रहे थे कि आर को ना रेडियस को x मान लेना, कोई बात नहीं आर की जगह x लिख लेंगे जब कर लेंगे। तो a माइनस, ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है a माइनस बी का होल स्क्वायर। क्या होता है बताओ फॉर्मूला, a माइनस बी का whole square, a square plus b square पर माइनस टू ए बी। चलो तो ए स्क्वायर मतलब 14 का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर मतलब आर का स्क्वायर। सर ये तो माइनस का है यहाँ और आप प्लस लगा रहे हो। फॉर्मूले के साइन के हिसाब से चलते हैं हमेशा। तो ए कितना है 14 और बी कितना है सर आर। तो ये सब क्या है टू ए बी, किस में होता है ये टू ए बी, इसके हिडन स्टेप्स क्या हैं, ये तीनों किसमें होता है मल्टीप्लाई में, प्लस आर स्क्वायर, और ये सब किसके इक्वल 130। अच्छा इसे खोल दिया सर आपने, इसे, हाँ जी इसे खोल दिया ताकि सॉल्व हो जाए। यार 14 का स्क्वायर ना ऐसा कहते हैं, बड़े बूढ़े कह गए ऐसा कि 196 होता है। आर स्क्वायर ये कितना हो गया 14 टू ज़ा twenty eight R plus R square is equal to 130। क्या आर से आर या आर स्क्वायर आर स्क्वायर का क्या होगा, एलजेब्रा में सेम बिरादरी के ऐड हो सकते हैं या लेस हो सकते हैं। बाय द वे ये प्लस प्लस बताएगा कि ऐड होगा क्या होगा। हाँ सर ऐड होगा, सर टू आर स्क्वायर होगा क्योंकि इसके साथ वन है और इसके साथ भी वन, टू हो गया। यार माइनस ट्वेंटी एट आर ऐसी रह जाएगा, इसके साथ कोई और है नहीं आर वाला, और कांस्टेंट, कांस्टेंट 196 और ये सब किसके इक्वल 130 के। बेटा 130 किसी एक को इधर उधर लिया हो, अभी रुको अभी करते हैं, एक सेकंड दो यार आप, एक काम करता हूँ इस 130 को इधर ले आया मैं, इस 130 को इधर लिया है। चलो भाई, तो प्लस माइनस क्या कहता है कि लेस कर दो चीज़ों को। चलो लेस करते हैं, कितना आएगा बताओ? 66 सर 66 आएगा। सर प्लस का आएगा? हाँ जी प्लस का आएगा, क्योंकि साइन किसका चलता है? बड़ी डिजिट का। अरे इस इक्वेशन को छोटा भी कर सकते हैं क्या, या देखूं एक बार आंसर ऐसे ही दे रखा है। बाय द वे इस आर को एक्स से रिप्लेस करना चाहिए, तो वही पहले कॉमन कर लेते हैं। तो बेटा मैं 2 कॉमन कर रहा हूँ यार, टू वन जा टू, टू फोर जा एट आर, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, जीरो। ये 2 का क्या होगा अब बेटा? इसका बहुत बुरा होगा, ये 2 मल्टीप्लाई में ना डिवाइड में चला जाएगा अगर जब जाएगा, और बचपन से देखते आ रहे हो किसी भी नंबर की 0 से भाग होगी तो फिर 0 ही आता है। हाँ भाई, तो ये इक्वेशन बन रही है पर in the terms of x. वो एक्चुअली क्या है, इन्होंने कहा है कि रेडियस को क्या ले लो, taking the radius of one circle to be x. तो एक्स के हिसाब से क्या बनेगा ये, x square minus fourteen x plus thirty three. देखो भाई कहाँ पर है ये, तो ऑप्शन सी हमें मिल गया है। इनकी चीजें देखो भाई, सी और डी कितना सेम लग रहा है ना, बस प्लस माइनस का फर्क है। तो आप लोगों को इसी चीज पे ग्रिप बना के जानी है एग्जाम में। पहले अपना आंसर निकालो, फिर ध्यान से सिलेक्ट कर लेना बिल्कुल। कभी-कभी इक्वेशन बन रही होगी, ये 33 को ना जानबूझ के उधर पहुंचा देंगे, ऐसे बन रही होगी। ये बात एक ही है यार, अगर ये आंसर होता तो मैं इस पर टिक लगाता, क्योंकि इसको इधर लेके जाऊंगा, बात एक ही है, बहुत ध्यान रखना यार। चलो नेक्स्ट कह रहा था radii of two circles are, दोनों सर्कल्स की रेडियस मांग ली। अरे यार जो पहले कभी हमने एक्स के टर्म्स में इक्वेशन सीखी थी और यहां से बच्चा क्या निकालता था, दो एक्स की वैल्यू निकालता था। बस आज एक्स नहीं, आज आर निकालेंगे। आर स्टैंड्स फॉर रेडियस, मतलब वो क्या कह रहा है, कह रहा है इस quadratic equation को सॉल्व करके दे दो इन्हें, क्योंकि आज x का मीनिंग यहां पर क्या बना हुआ है, रेडियस। चलो यार, तो 33 के फटाफट से फैक्टर लेते हैं, तो कितना आएगा सर, ये हुआ 11 और 3, और देखो 11 और 3 14 बनाते हैं, पर मुझे तो 14x चाहिए, तो दोनों में x लगा दो। ये वाला कॉपी करना होता है, पूरा कॉपी कर दिया करो। अब साइन का ध्यान रखना, क्या करूं, माइनस माइनस, हाँ जी सर ठीक है। और यार इन दोनों का अगर प्रोडक्ट करने बैठूंगा जिस दिन, किसी एक दिन तो बैठूंगा प्रोडक्ट करने, माइनस से माइनस कम कैंसिल, क्या बचेगा, 33 एक्स स्क्वायर प्लस का आएगा। हाँ सर प्लस का ही आना चाहिए था, इसके साथ कुछ नहीं है तो 1 है, तो 33 एक्स स्क्वायर, हाँ तो प्लस का ही आना चाहिए था। चलो स्प्लिटिंग हो गई। Now you have to common, common लेना है अब आपको, x minus eleven यहाँ ले लो यार, माइनस थ्री कर लो कॉमन, तो x बचेगा और माइनस इलेवन। देखो वापस जाएंगे अगर हम, माइनस थ्री किससे करेंगे तो प्लस का थर्टी थ्री आ जाएगा। तो एक तरफ ब्रैकेट वाले कर लो, एक तरफ बिना ब्रैकेट वाले कर लो। बेटा या तो ग्यारह आंसर आएगा या तीन आंसर आएगा। ये क्या था? ये था स्मॉल आर। स्मॉल आर अगर इलेवन है तो कैपिटल आर कितना होगा? दोनों का अगर सम आता है तो। बाय द वे आप थ्री वाला पिक करने वाले हो क्योंकि स्मॉल आर छोटा होगा। स्मॉल आर क्या होगा सर? स्मॉल आर होगा छोटा और कैपिटल आर क्या होगा सर? वो बड़ा होगा। अगर ये थ्री है तो दूसरा कितना होगा फिर? जब टोटल ही ये लोग फोर्टीन बना रहे थे, याद है एक इक्वेशन, दोनों कितना बना रहे थे? फोर्टीन। बाय द वे यार पता है इन्होंने कभी ये नहीं कहा कि रेडियस का सम करता हूं तो फोर्टीन आता है, इन्होंने कहा distance between their centres is fourteen. तो हमें पता है क्या समझना है, distance between their centres का मतलब क्या होता है सर? आर प्लस आर। तो दोनों आर का मैंने जो इक्वेशन बनाई थी वो छोटे आर के रिस्पेक्ट में बनाई थी, तो ये थ्री हो गया और कैपिटल आर कितना हो गया? इलेवन हो गया। चलो ऑप्शन ध्यान से आंसर लगाएंगे इसका। The radia, the radii of the two circle are. Sir ये रेडियाई मतलब क्या होता है? एक रेडियस। तो बेटा आई थिंक थ्री और इलेवन होना चाहिए, और तो कोई आंसर है भी नहीं। और देखो सबके सम फोर्टीन बन रहे हैं कि बच्चा तुक्का भी मारे, देखो सबके सम फोर्टीन बन रहे हैं। तो तुम्हारा आंसर क्या होने वाला है सर? ए होने वाला है। सी पार्ट देख लेते हैं, the roots of.